हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है यहाँ पे Asian Paints की तरफ से बम्पर भर्ती का ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं फ्रेशर के पदों के लिए। जैसे कि अगर आप 2023 में पास आउट होने वाले हैं या फिर 2023 में आपका फाइनल ईयर का रिजल्ट आ चुका है या फिर 2023 से पहले पास आउट हो चुके हैं, कोई भी ईयर आपका, और आप फ्रेशर हैं, अप्लाई कर सकते हैं फ्रेशर के पदों के लिए। और अगर आपके पास यहाँ पे एक्सपीरियंस है मिनिमम एक साल का तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं एक्सपीरियंस वाले पदों के लिए। अब बात करते हैं डायरेक्टली एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, जो कि जानना बहुत ज़रूरी है और हर वीडियो में मैं आपको शुरुआत में बता देता हूँ। देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे जो मांगा है, अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है किसी भी ब्रांच में, चाहे आपकी ब्रांच सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, सी एस I T हो, मेटलर्जी हो, प्रोडक्शन हो, सिरेमिक हो, केमिकल हो, पेट्रोकेमिकल हो, या फिर कोई भी ब्रांच हो, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपने यहाँ पे बीटेक कर रखा है या फिर अगर आपने यहाँ पे बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है तो भी आप एलिजिबल है। ऑल ब्रांचेज आपको देखने को मिल जाती है। अब बात की जाए कि कौन-कौन सा पोजीशन आपको देखने को मिलेगा उसके बारे में, तो यहाँ पे दो टाइप के पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। जैसे कि यहाँ पे जो Asian Paints है वो हायरिंग करता है यहाँ पे एग्जीक्यूटिव के पदों के लिए। चाहे आपने डिप्लोमा कर रखा है, चाहे आपने बी बी टेक कर रखा है, आपका जो पद रहेगा वो आपका एग्जीक्यूटिव का रहेगा। एक साल तक आपको ट्रेनिंग यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाएगी एग्जीक्यूटिव के पदों के लिए। और उसके बाद जो आपका पोजीशन रहेगा वो डिप्लोमा का अलग रहेगा और बी बी टेक वालों के लिए अलग पद देखने को मिलेगा। डिप्लोमा के लिए यहाँ पे जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी रहेगा। एक साल के बाद यहाँ पे आपको सर्विस इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिल जाता है, साइट इंजीनियर का वैकेंसी देखने को मिलता है, सुपरवाइजर के पदों के लिए वैकेंसी देखने को मिलता है डिप्लोमा वालों के लिए। वही बात की जाए बी बी टेक वालों के लिए तो यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर का पोजीशन देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे सीनियर इंजीनियर का पोजीशन देखने को मिल जाता है और भी अलग-अलग टाइप की पोजीशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये डिप्लोमा और बी बी टेक के पद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, इवन आपका Job लोकेशन क्या रहेगा, सैलरी क्या रहेगा, साथ ही साथ सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अच्छे से पूरा देखिएगा। इसी वीडियो में मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा और जो स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ अप्लाई के, अगर आप उनको फॉलो कर लेते हैं तो आप आराम से अप्लाई कर पाएंगे अपने मोबाइल से। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि यूट्यूब पे सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ। और इस वीडियो के जो लाइक का टारगेट हमने रखा है वो आपका रहेगा यहाँ पे ओनली फॉर हज़ार प्लस आपको लाइक करवा देने हैं। और अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन कमेंट करके बता देना। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे आपको प्रीमियम टाइप की Job अपडेट बिल्कुल फ्री में देखने को मिल जाती है। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो मैंने आपको डायरेक्टली ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ध्यानपूर्वक देखेंगे तो वहाँ पे दिख जाएगा, या फिर आप एक काम कर सकते हैं, गूगल को ओपन करिएगा, वहाँ पे एशियन पेंट सर्च करिएगा, कैरियर वाला पेज का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके यहाँ पे आप डायरेक्टली आ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद क्या करना पड़ेगा, आपको एकदम स्क्रॉल डाउन करना है। थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे आपको एक बटन दिखेगा करंट वैकेंसी का। करंट वैकेंसी के जस्ट नीचे आपको बटन दिखेगा यहाँ पे सर्च का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, कहीं पे और पे क्लिक मत करिएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्टली ये टैब ओपन हो जाएगा Asian Paints का। यहाँ पे आप यहाँ पे Job को सर्च कर सकते हैं। आपको यहाँ पे कुछ नहीं छेड़ना है, आपको एकदम नीचे आना है और यहाँ पे सर्च जॉब्स का बटन है, इस पे करना है क्लिक। तो जैसे इस पे क्लिक करेंगे वापस से एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा, स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको पेज को सिलेक्ट करना है, मतलब कि एक पेज पे कितनी वैकेंसी आपको शो होनी चाहिए। तो मैंने मैक्सिमम नंबर ऑफ वैकेंसी को यहाँ पे सिलेक्ट किया है कि मेरे को एक पेज पे 100 वैकेंसी यहाँ पे चाहिए, और ये सारी वैकेंसी जो रहेगी वो लेटेस्ट वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। और मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ कि Asian Paints यहाँ पे जो हायरिंग करता है वो एग्जीक्यूटिव के पदों के लिए हायरिंग करता है, जिसमें डिप्लोमा, बी बी टेक सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे फ्रेशर के लिए ही हायरिंग करता है, जो कि एग्जीक्यूटिव के पद यहाँ पे रहते हैं, अलग-अलग टाइप के डिपार्टमेंट रहते हैं। चलिए उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। आपको यहाँ पे नंबर ऑफ 100 वैकेंसी सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे 10 भी दे रखा है, 25 भी दे रखा है, 50 भी दे रखा है, तो मैंने यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ वैकेंसी को सिलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सीनियर एग्जीक्यूटिव के पद रहते हैं उसमें एक्सपीरियंस मांगा जाता है, और जो एग्जीक्यूटिव के पद रहते हैं वहाँ पे फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। तो एग्जीक्यूटिव एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है, तो यहाँ पे कौन-कौन अप्लाई कर पाएगा, जिन्होंने एमबीए कर रखा है, बीकॉम कर रखा है, सिंपल ग्रेजुएशन कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, सभी एलिजिबल है, फ्रेशर एलिजिबल है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एग्जीक्यूटिव सेफ्टी डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी निकाला गया है, और सेफ्टी डिपार्टमेंट के अंदर कोई भी बच्चा जा सकता है। जैसे कि अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, या फिर अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा और बी बी टेक कर रखा है सेफ्टी ब्रांच के अंदर, तो भी आप एलिजिबल हैं, बिल्कुल इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये भी आपका सेफ्टी का रहेगा, और ये आपका रहेगा प्रोडक्शन पॉलीमर का। अब इसमें मैं आपको बता देता हूँ, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर मैकेनिकल वाला अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है मैकेनिकल से। उसके अलावा यहाँ पे आता है सीनियर एग्जीक्यूटिव के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा जाता है। एग्जीक्यूटिव का वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेटवर्क इंजीनियरिंग का पोजीशन है। यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकता है, सी एस I T वाले। बहुत सारे बच्चे बोलते रहते हैं कि सर, सर हमने बी सी ए कर रखा है, हमने बी टेक कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है कंप्यूटर साइंस से, I T से, वो सभी कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। इसके अलावा आता है रिसर्च एग्जीक्यूटिव के लिए कोई भी बच्चा अप्लाई कर सकता है जो रिसर्च की फील्ड में जाना चाहता है, R and D department R and D department में जाना चाहता है, वो बच्चा यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। जैसे कि डिप्लोमा बी बी टेक कर रखा है किसी भी ब्रांच में एलिजिबल रहेंगे।
एग्जीक्यूटिव फर्स्ट का वैकेंसी है प्रोडक्शन के अंदर, तो मैकेनिकल और प्रोडक्शन वाला अप्लाई कर सकते हैं, उनसे रिलेवेंट कोई भी बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। एग्जीक्यूटिव का वैकेंसी यहाँ पे सेल्स के अंदर, तो ऑल ब्रांच एलिजिबल है, डिप्लोमा बी बी टेक एलिजिबल है। सेल्स इंजीनियरिंग का पोजीशन है, सेल्स के अंदर आपका काम रहेगा, सेल्स डिपार्टमेंट में जोधपुर का जॉब लोकेशन देखने को मिलेगा। एग्जीक्यूटिव का वैकेंसी है क्यूए के, क्यूए के अंदर, क्वालिटी एनालिस्ट के अंदर, तो यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, सभी एलिजिबल है। प्लांट इंजीनियरिंग का वैकेंसी है, और भी बहुत सारी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। मटेरियल का वैकेंसी है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। अकाउंट का वैकेंसी है, बीकॉम वाले एलिजिबल है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्लांट इंजीनियरिंग का वैकेंसी है, प्रोडक्शन का है, अलग अलग जॉब लोकेशन के अकॉर्डिंग वैकेंसी है, तो आप यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा। अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे आप किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करेंगे, आपके सामने एक न्यू टैब ओपन होगा, जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा होगा। नीचे यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है सारी चीज़ें, और यहाँ पे अप्लाई का बटन है, इस पर क्लिक करके आप उसको बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं। ईमेल आईडी डालिएगा, पासवर्ड डालिएगा, लॉगिन करिएगा, अपनी आईडी को क्रिएट करने के बाद सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। ये सिंपल सा प्रोसेस है। इसके अलावा एक वैकेंसी निकाली गई है नौकरी डॉट कॉम पे। मैं आपको सैलरी बताऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा। सैलरी भी मैं आपको बताऊंगा कि सैलरी का ब्रेकअप कैसे किया गया है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि आपका इन हैंड सैलरी क्या रहेगा। ये वैकेंसी निकाला गया एग्जीक्यूटिव फर्स्ट का। सेफ्टी के अंदर किसी टाइप का कोई एक्सपीरियंस इन्होंने नहीं मांगा। विशाखापट्टनम आपका जॉब लोकेशन रहेगा। दो दिन पहले ही जॉब वैकेंसी यहाँ पे इन्होंने निकाली है। इसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ पे कुछ भी अगर आपने कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि डिप्लोमा कर रखा है, एनी स्पेशलाइजेशन, या फिर अगर आपने बी बी टेक कर रखा है, बी ए कर रखा है, बी कॉम कर रखा है, कोई भी बच्चा इसको अप्लाई कर सकता है। ऑल ब्रांचेज यहाँ पर एलिजिबल है। परमानेंट जॉब आपका यहाँ पे रहेगा। सेफ्टी डिपार्टमेंट आपको देखने को मिलेगा, जो कि एक बहुत ही बढ़िया डिपार्टमेंट है। जॉब ट्रेनिंग कंपनी प्रोवाइड करवाएगी, हेल्थ इंश्योरेंस है, सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग है, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा है, ठीक है, फ्री फूड है, ये सारी चीज़ें कंपनी की तरफ से देखने को मिलेगी। और यहाँ पे की स्किल भी मेंशन कर रखी है। वेबसाइट के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं इसी वैकेंसी को, और नौकरी डॉट कॉम के थ्रू भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए सिंपल सा ऊपर देख सकते हैं आप, अप्लाई का बटन है, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर दीजिएगा। और ये सारी की स्किल यहाँ पे मेंशन की गई है, इसको आप अपने रिज्यूमे में मेंशन कर दीजिएगा। कैनवा से रिज्यूम आप बना सकते हैं, बहुत सारे फॉर्मेट वहाँ पे अवेलेबल है। कैनवा डाउनलोड करिएगा, प्ले स्टोर पे मिलेगा, उस पर आईडी क्रिएट करने के बाद कैनवा का कोई भी वीडियो देख लीजिएगा यूट्यूब पे कि रिज्यूम कैसे बनाना है। अगर आपको चाहिए रिज्यूम बनाने के लिए वीडियो तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं अलग से आपके लिए वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको पूरा डिटेल में बता दूंगा कि कौन-कौन सी की स्किल कौन-कौन सी ब्रांच के अकॉर्डिंग मेंशन करनी रहती है। जैसे कि सिविल के लिए अलग की स्किल रहता है, मैकेनिकल के लिए अलग रहता है, इलेक्ट्रिकल के लिए अलग रहता है, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए अलग रहता है। तो सारी की स्किल भी मैं बता दूंगा, कमेंट करके बताएंगे तो वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बात की जाए सैलरी के बारे में, तो यहाँ पे मैंने गूगल पे सर्च किया था कि Asian Paints एग्जीक्यूटिव का सैलरी क्या रहता है, आप खुद भी देख सकते हैं। तो हम डायरेक्टली चलते हैं यहाँ पे जो एम्बिशन बॉक्स है उस पर, ये एकदम करेक्ट सैलरी बताता है। तो मैंने इस पर यहाँ पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे इनका एक टैब ओपन हो चुका है और यहाँ पे जो सैलरी रहती है Asian Paints एग्जीक्यूटिव फर्स्ट का जो सैलरी रहता है जो कि इंडिया के अंदर है, उसका सैलरी यहाँ पे रहता है, इन हैंड सैलरी रहता है वो आपका छः लाख चौरासी हज़ार एक सौ छियालीस एक सौ छियासी रुपये पर मंथ सैलरी रहता है। और ये वैकेंसी निकाली जाती है यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। इन्होंने मेंशन भी कर रखा है कि ये जो सैलरी रहता है जीरो से लेके जिनके पास पाँच साल तक का एक्सपीरियंस होता है उनका सैलरी ये रहने वाला है। और इन हैंड सैलरी आपका रहता है बावन हज़ार रुपये से लेके आपका तिरपन हज़ार रुपये पर मंथ आपका इन हैंड सैलरी देखने को मिलता है। ये पर ईयर they रखा है, आप इसको पर मंथ भी देख सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं कि सत्तावन हज़ार रुपये पर मंथ आपका सैलरी यहाँ पे रहता है। तो सैलरी कंपनी बहुत बढ़िया प्रोवाइड करवाएगी। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में अगर बात की जाए वो भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर कवर कर देता हूँ। सिलेक्शन प्रोसेस सिंपल सा इंटरव्यू होगा और उसके इंटरव्यू के बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। एचआर राउंड आपका होता है, टेक्निकल राउंड आपका होता है, ठीक है। तो ये दो राउंड आपको यहाँ पे क्लियर करने पड़ते हैं। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। कहाँ पे? टेलीग्राम पे, लिंक्डइन पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे। सारे लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, इनको जाके ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आपको प्रीमियम टैग की Job का अपडेट बिल्कुल फ्री में देखने को मिल जाता है, जो कि अक्सर मैं यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर पाता। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको Job की नीड है। कमेंट बॉक्स में अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन को बता दीजिएगा। ऑल the very best, जय हिंद।